एसएससी की जो है वो नोटिफिकेशन आई है। इसमें आप देखोगे कि यहाँ पे जो last date of form filling है उसमें जो है वो चौबीस सात दो हज़ार चौबीस है। तो सीजीएल की जो फॉर्म आई है इसके रिगार्डिंग जो है वो EWS Certificate के रिगार्डिंग जो है मैं बात करने वाला हूँ। तो क्या क्या बात करूँगा इस वीडियो में, तो जैसे इंट्रोडक्शन ये सभी तो हो चुका है। उसके बाद जो है वो Crucial date मैंने आपको बता दिया है कि Crucial date जो है वो फॉर्म फिलिंग का जो है वो आपका सत्ताईस है। ओके, सत सॉरी चौबीस सात सत्ता चौबीस है। तो ये आपका जो है वो last date of form filling होता है। और बात करते हैं कि सर्टिफिकेट की वैलिडिटी की, और ये सभी पॉइंट्स मैं आगे डिस्कस करूंगा। So watch this video till end. तो देखो वैलिडिटी होती है जो EWS Certificate की, तो ये एक साल तक वैलिड होता है सर्टिफिकेट। ओके, तो अगर बात करते हैं कि ये जो आपका सर्टिफिकेट है वो आपको कब तक का बना होना चाहिए, तो देखो आपका सर्टिफिकेट जो है वो कोशिश करो कि जितना रिसेंट का हो वो ज़्यादा सही है। आपका सर्टिफिकेट जो है वो इशू होना चाहिए फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद, इस बात को आप ध्यान रखो। और जो आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ है इसमें भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है वो क्लियरली मेंशन्ड है कि जो सर्टिफिकेट है वो आपका फाइनेंशियल ईयर 2023 और 2024 के बेसिस पे होना चाहिए, और for the financial year 2024 and 2025 और issued on the basis of income of the financial year 2023 to 2024। मतलब जो आपका सर्टिफिकेट है वो कुछ ऐसा होना चाहिए कि उसमें इशू जो वैलिड ईयर है वो आपका 2024-2025 होगा और जो फाइनेंशियल ईयर है वो आपका 2023-2024 होगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इस केस के लिए आपका सर्टिफिकेट जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद इशू होगा, तभी जो है वो आपको कोई भी इशू नहीं होगी, वरना जो है वो आपको बाद में Document Verification के समय प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपका सर्टिफिकेट पहले का बना हुआ है तो प्लीज़ आप एक नया सर्टिफिकेट बनवा लो, वरना बाद में आप ही को जो है वो प्रॉब्लम होगी। तो इस बात का आप ध्यान रखना, वरना जो है वो आप बहुत मेहनत करोगे, सीजीएल निकालोगे और बाद में Document Verification में आपका सर्टिफिकेट सही नहीं रहेगा नहीं रहेगा, आप जो है वो नौकरी से हाथ धो बैठोगे। तो वो गलती नहीं करना है। I hope कि आपको इस बात का जो है वो इम्पोर्टेंस समझ में आ रहा होगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट बात।
और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो Acharya Prashant की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, Acharya Prashant ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, Acharya Prashant.
है। तो इसके साथ जो है वो आप सर्टिफिकेट बनवा लो, थोड़ा सा समय खर्च करो और अगर आपने सर्टिफिकेट नया नहीं बनवाया है तो नया सर्टिफिकेट बनवा लो। और देखो ये जो Crucial date है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो सर्टिफिकेट होता है वो Document Verification के समय थॉरली चेक होता है। ओके, सो कुछ ऐसा एक पेज का फॉर्मेट रहता है, आप देखोगे तो एक पेज का फॉर्मेट है और इसमें वैलिड ईयर भी लिखा हुआ है और फाइनेंशियल ईयर भी। तो वही मैं बात कर रहा था कि जो वैलिड ईयर है यहाँ पे जो है वो 2024 से लेकर 2025 लिखा रहेगा और यहाँ पे जो फाइनेंशियल ईयर है ये फाइनेंशियल ईयर में 2023 से लेकर 2024 लिखा रहेगा। ओके, कई जगह वैलिड फॉर वन ईयर भी लिखा रहता है तो वो भी चलता है, लेकिन आपका जो डेट है वो डेट आपका वन अप्रैल 2024 के बाद का बना होना चाहिए। ओके, तो मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे ये सर्टिफिकेट देखोगे तो ये तो थोड़ा पुराना सर्टिफिकेट है, लेकिन यहाँ पे देखो कि क्लियरली मेंशन्ड है, यहाँ पे डेट है, ओके, यहाँ पे वैलिड ईयर है और यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर है। तो आप फाइनेंशियल ईयर और वैलिड ईयर जैसे देख रहे हो कि ये 2022 का बना हुआ सर्टिफिकेट है, तो ये सब सर्टिफिकेट आपको रिसेंट रखना है। तो ये जो वैलिड ईयर है ये आपका 2024-2025 होगा और ये जो नीचे में फाइनेंशियल ईयर है ये आपका 2021-2022 होगा। तो इस बात का आप ध्यान रखना, वरना बाद में ही आपको पछताना होगा। तो ये सब अभी से ही ध्यान रखो। और अगर आपको जो है वो पता नहीं है कि सर्टिफिकेट कैसे बनवाते हैं तो इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाई हुई है। आप इसके लिए जो है वो ब्लॉक में अप्लाई कर सकते हो या फिर तहसील में अप्लाई कर सकते हो, और भी बहुत सारी इसकी जो डिटेल्स हो सकती हैं उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाई हुई है, तो आप उसे देख लेना। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो वहाँ से आपको हेल्प हो जाएगी। अगर आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या करना है, तो देखो वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो आपका कैंडिडेचर जो है वो सीधे कैंसिल हो जाएगा और फिर बाद में आप नौकरी से हाथ धो बैठोगे। ये मैंने आपको सीरियसनेस बता दी है, तो इसके साथ जो है वो खिलवाड़ मत करना। प्रोविजनल और क्लियर का क्या होता है खेल, कई बार आपकी जब Document Verification होती है तो अगर आपका सर्टिफिकेट में कुछ प्रॉब्लम होती है तो आपको प्रोविजनल दिया जाता है, मीन्स आपको सर्टिफिकेट फिर से रीइशू कराना है या फिर आप जो है वो सुधार करवाना है और फिर जो है आपका सर्टिफिकेट एक्सेप्टेबल होगा। तो इस बात का जो है वो आपको ध्यान रखना है। और वहीं जो है वो अगर बात करते हैं स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो देखो स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ ऐसा रहता है कि स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो फॉर्मेट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे ये वाला जो फॉर्मेट है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट है, तो आपका सर्टिफिकेट भी ऐसा ही फॉर्मेट पे होना चाहिए। लेकिन यूजुअली अभी जो इंडिया में जो है वो स्टेट और सेंट्रल का यूजुअली सेम ही फॉर्मेट है, तो आपको उसके लिए ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो ये जो पॉइंट्स थे मैंने आप मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा था। और अगर आप देखोगे कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर यहाँ पे जो है वो आप ऑफिशियल पीडीएफ है उसमें भी यही सब बातें लिखी गई हुई हैं जो मैं आपको बताया। तो आप इन बातों का ध्यान रखना। अगर कोई क्वेरी होती है तो कमेंट करना।
SSC CGL की प्रिपरेशन के लिए आप टीयर वन और टीयर टू के लिए जो है वो टेस्ट सीरीज टेक्स्ट बुक आप लगा सकते हो। टेक्स्ट बुक में जो है वो आपको बहुत ही अच्छा जो है वो प्रिपरेशन के लिए अराउंड 932 टोटल टेस्ट देखने को मिल रहे हैं और इससे जो है आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर पाओगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है वो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट देखने को मिलते हैं, सेक्शनल टेस्ट, फुल टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर्स, ये सब भी रहता है। तो यहाँ से जो है वो आप बहुत ही अच्छा खासा प्रिपरेशन कर सकते हो और लाखों स्टूडेंट्स इस ऐप से अपनी तैयारी करते रहते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो अराउंड एट लाख स्टूडेंट्स जो है वो करेंटली रजिस्टर्ड हैं। तो आप एक, आपको एक अच्छा माहौल मिलता है, आपको अपना रियल पोटेंशियल पता चल पाता है कि मैं कहाँ पे अभी लाई कर रहा हूँ। तो आप जो है वो यहाँ से टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हो। और साथ ही एसएससी की अगर कोई और भी एग्जामिनेशंस हैं तो जैसे यहाँ पे बहुत सारी एग्जामिनेशंस हैं, ये सभी आप देख सकते हो, इसके भी प्रिपरेशन कर सकते हो। बैंकिंग, टीचिंग, सिविल सर्विसेज सभी की आप प्रिपरेशन कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको इसका पास परचेज़ करना पड़ेगा। तो इसकी पास की मैं प्राइसिंग डिटेल्स आपको बता देता हूँ। टेस्ट पास प्रो की अगर प्राइसिंग की बात करें तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो फ्लक्चुएट होते रहती है। लेकिन अभी आप देखोगे कि, कि वन ईयर का पास आपको फाइव ट्वेंटी नाइन में दिख रहा है और टू हंड्रेड टू ईयर्स का पास जो है वो सिक्स नाइन्टी नाइन में। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड देता हूँ, कूपन कोड है J B Y Y one six. इस कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और उसके बाद जो है वो आपको यहाँ पे कूपन कोड अप्लाई करने के बाद यहाँ पे बाई ईयर पे बाई पे टैप करके पेमेंट कर देना है। तो फिर आपका जो ये पास एक्टिवेट हो जाएगा और फिर आप एसएससी की जितनी भी टेस्ट सीरीज है उन सभी को आप प्रैक्टिस कर सकते हो।